आज मैं किसी को सब्सक्राइब करने के लिए नहीं बोल रहा, ना ही इस वीडियो को लाइक करने के लिए बोल रहा हूँ, ना ही शेयर, ना कुछ और, क्योंकि यार ये हमारे फाइनल अटेम्प्ट का एक लास्ट वीडियो है। और तो और यार देखो, जिनको पता नहीं है कि फाइनल अटेम्प्ट क्या है वो मेरा ये वाला पोस्ट ज़रूर पढ़ लेना मेरे कम्युनिटी टैब में से। चलो तो ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो यार तुम लोग ईवी को तो जानते ही होगे। ईवी एक ऐसा पोकेमॉन है जो कि यार हर किसी को पसंद आएगा ही, क्योंकि यार ये एक ऐसा पोकेमॉन है जो कि हर एक एलिमेंट में से किसी में भी इवॉल्व कर सकता है, लेकिन वो एक ही टाइम के लिए होता है। यानी कि अगर आप उसको थंडर स्टोन दोगे तो वो थंडर इलेक्ट्रिक टाइप हमारे जॉल्टियन ही बन के रह जाएगा। अगर कोई और स्टोन दोगे तो वो उस टाइपिंग में चेंज हो जाएगा। और यार ये पोकेमॉन आज तक का सबसे ओपी पोकेमॉन मुझे भी लगता है, क्योंकि यार इसके इतने सारे एवोल्यूशंस है, तुम लोग अपनी मर्जी से किसी के अंदर भी इसको ट्रांसफॉर्म कर लो। लेकिन यार आज के इस वीडियो का टॉपिक ये है कि यार क्या ये ईवी खुद अपनी मर्जी से सिचुएशन के चलते अपना टाइपिंग चेंज कर सकता है? यानी कि अगर वो फायर टाइप से लड़ रहा है तो क्या वो वाटर टाइप बन सकता है, या फिर वो ग्रास टाइप से लड़ रहा है तो क्या वो फायर टाइप बन सकता है खुद बिना स्टोन के, और यार पूरे सरकमस्टेंसेस को अपने मतलब मद्देनज़र रख के। और यार आज हम लोग इसी चीज़ के बारे में बात करने वाले हैं। और यार आज के वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होगा, तो यार वीडियो को लास्ट तक देखना। तो यार हम लोगों को ईवी के बारे में मतलब वो ऐसा कैसे कर सकता है ये इसके ऊपर आने से पहले तुम लोगों को ये समझना होगा कि इवोल्यूशन क्या होता है पोकेमॉन के अंदर, और यार वो कैसे होता है। स्टोन, इसके अंदर दो एवोल्यूशंस आते हैं, एक स्टोन एवोल्यूशन और यार एक हमारा नॉर्मल एवोल्यूशन जो कि लेवल अप से होता है। सबसे पहले हम लेवल अप एवोल्यूशन की बात कर लेते हैं। तो यार देखो, लेवल अप एवोल्यूशन एकदम नॉर्मल सी चीज़ है। जैसे ही एक पोकेमॉन उसके पर्टिकुलर लेवल पे पहुंचता है जहां पर उसका एवोल्यूशनरी पॉइंट होता है, तो यार उसके अंदर पोकेमॉन इवॉल्व हो जाता है। जैसे कि अगर हम चार्मेंडर का एग्जांपल ले तो यार चार्मेंडर लेवल 16 पे हमारे चार्मिलियन में इवॉल्व होता है। जैसे ही चार्मेंडर इवॉल्व होता है उसके अंदर काफ़ी सारे चेंजेस आते हैं और तो और उसकी पावर भी इंक्रीज हो जाती है। वैसे ही लेवल 36 पे वो चारिज़ार्ड बनता है, जिसके अंदर बहुत बड़ा एवोल्यूशन होता है, जिसके अंदर उसकी पूरी की पूरी बॉडी एकदम बड़ी हो जाती है और उसके पंख भी निकल आते हैं, और तो और वो काफ़ी ज़्यादा बड़ा हो जाता है और वो ड्रैगन रेज जैसे खतरनाक अटैक्स भी सीख जाता है। और यार यही हमारा लेवल ऑफ एवोल्यूशन होता है जो कि हमारे ह्यूमंस में भी आसानी से हो जाता है, जो कि एज के साथ होता है। जैसे कि हम लोग हमारे इंसानों में कैसे होता है, हम लोग प्यूबर्टी पे आते हैं तो हमारी बॉडीज़ में भी काफ़ी सारे चेंजेस आते हैं, वैसे ये पोकेमॉन का लेवल अप एवोल्यूशन है। यूँ समझ लो उसकी एज बढ़ रही है।
और यार अगर तुम लोग इस चीज़ को ढंग से समझ गए होगे तो यार तुम लोगों को ये भी पता होगा कि यार हमारा जो चार्मिलियन है वो फायर स्टोन से इवॉल्व नहीं होता है। जी हाँ, ये बिल्कुल सही बात है कि यार हमारा जो चार्मिलियन है वो एक फायर टाइप है, लेकिन वो फायर स्टोन से इवॉल्व नहीं होता है। उसको जेन्युइनली हमें एक मतलब उनके लेवल्स अप करने होते हैं तब जाके वो इवॉल्व करता है चारिज़ार्ड में। वहीं पे अगर हम पिकाचू की बात करें तो यार पिकाचू थंडरस्टोन देने के बाद ही वो राइचू में इवॉल्व होता है। अब यार यहाँ पे एक चीज़ समझने वाली है कि ऐसा क्यों होता है, क्या पिकाचू लेवल अप से राइचू में इवॉल्व क्यों नहीं हो सकता? तो यार इस बारे में तुम लोगों को अभी पता चलेगा। तो यार स्टोन्स होते हैं जिसके अंदर एक सर्टेन एलिमेंट होता है, जैसे कि फायर स्टोन है और यार वो सिर्फ फायर पोकेमॉन पे ही काम करता है। यहाँ पर एक बात तुम लोग समझने वाली है कि यार हमारा पीचू अपने आप लेवल अप होने पे ही वो पिकाचू में इवॉल्व होता है, विदाउट मतलब लेवल अप वो नहीं हो सकता है। और यार वहीं पे हम लोगों को एक चीज़ पता चलती है कि यार ये जो पोकेमॉन्स है उनके जो कि अंदर के जो डीएनए चेंजेस है वो एक लेवल पे आके ही काम करते हैं स्टोन के साथ। नहीं समझे तो समझाता हूँ। देखो जैसे कि हमारा पिकाचू आता है अपने लेवल उसमें पीचू से इवॉल्व होके, जहाँ पर हमारा पिकाचू एक टाइप से वो मैच्योर हो जाता है और तो और यार उसके जो भी डीएनए चेंजेस है वो पिकाचू मतलब एक थंडरस्टोन के कांटेक्ट में आने पे ही अपने जो कि डीएनए को चेंज कर पाता है, यानी कि उस डीएनए को और भी ज़्यादा कॉम्प्लेक्स कर पाता है, जिससे पिकाचू की जो कि लिविंग टाइमलाइन है वो ज़्यादा इंक्रीज़ हो जाती है। मेरा मतलब है कि वो पिकाचू जितना अगर वो 150 साल तक जी सकता है तो राइचू बन के और 100 साल ज़्यादा जी पाएगा। और यार यही मेन काम होता है हमारे स्टोन्स का, जो कि पोकेमॉन की जो कि डीएनए में एक अच्छा सा चेंज लाए जिससे वो इवॉल्व हो जाए। ऐसे ही हमारा मेगा स्टोन के साथ भी होता है। मेगा स्टोन के अंदर वो पूरा का पूरा डीएनए को अंदर से चेंज करते हैं, जैसे कि हम लोग चारिज़ार्ड के इसमें देख ही पाते हैं कि यार हमारे चारिज़ार्ड ब्लू कलर का हो जाता है मेगा एवोल्यूशन के टाइम में। और यार ये जो स्टोन्स है ये पूरे के पूरे डीएनए को चेंज कर देते हैं। इवोल्यूशनरी स्टोन पूरे के पूरे जो कि डीएनए को वो एक तरह से म्यूटेट करके उसको हाई लेवल पे लेके जाते हैं। अब तुम लोग बोलेगे भाई तू कुछ भी बक रहा है, लेकिन यार ऐसा नहीं है। जैसे कि तुम लोग जानते हो ग्लूम को, ग्लूम अगर वो लीफ स्टोन के कांटेक्ट में आता है तो यार ग्लूम के जो कि डीएनए में दो तरह के डीएनए पाए जाते हैं, या फिर उसको तुम लोग हार्मोन जो भी तुम लोग कहना चाहते हो बोलो, मैं तो यहाँ पे डीएनए बोलूँगा। जैसे कि तुम सब जानते हो हमारा जो ग्लूम है वो ग्रास एंड पॉइजन टाइप का है। और यार यहाँ पर हमारा ग्लूम एक ऐसा इकलौता पोकेमॉन है जो कि यार अपने एक टाइपिंग को छोड़ के एक सिंगल टाइपिंग में इवॉल्व हो सकता है। यानी कि अगर हमारा जो ग्लूम है उसके ऊपर सनस्टोन आता है तो यार उसकी वजह से उसके जो कि डीएनए जिसको जो भी तुम लोग सोच रहे होगे इस टाइम, उसके अंदर ज़्यादा इवोल्यूशन आता है, जिससे वो सीधा बेलोसम में इवॉल्व हो जाता है। और यार वो बेलोसम में इवॉल्व होता है तो यार उसकी जो कि पॉइजन टाइपिंग है वो चली जाती है। और यार और तो और यार वो सिर्फ और सिर्फ एक प्योर ग्रास टाइप पोकेमॉन बन जाता है। लेकिन वहीं पे अगर हमारा लीफ स्टोन उसके कांटेक्ट में आता है तो यार यहाँ पे दोनों के दोनों जो टाइपिंग है वो एकदम एकदम सेम रेशियो में बटती है, जिसकी वजह से वो वाइल्डप्लून बनता है, जो कि यार पूरा का पूरा grass and poison type Pokemon होता है। मुझे पता है तुम लोगों को समझ आ गया होगा, इतने तो तुम लोग होशियार हो ही। इससे तो तुम लोग समझ ही गए होगे कि यार मैं क्या कहना चाहता हूँ। हमारा जो ईवी है उसके अंदर हर एक टाइपिंग का थोड़ा थोड़ा डीएनए है, और यार जैसे ही जिस सेम टाइपिंग का स्टोन उसके पास आता है उसी की वजह से वो जो अपने उस टाइपिंग के जो कि डीएनए को इवॉल्व कर लेता है, जिसकी वजह से उसका जो कि इन्वायरमेंटल अपीयरेंस, मेरा मतलब है वो बाहर से वो कैसा दिखता है, जैसे कि ईवी ऐसा दिखता है और फिर वो वाटर स्टोन के साथ आने के बाद वो वाटर डीएनए को इवॉल्व करता है, जिससे वो वेपोरियन में चेंज हो जाता है। और यार यही कॉन्सेप्ट था पूरे एवोल्यूशन का। तो यार अब घूम फिर के वही बात आती है कि यार क्या ईवी अपनी मर्जी से कभी भी चेंज कर सकता है या नहीं। तो यार इसका आंसर है हाँ, वो कर सकता है, लेकिन यार उसके अंदर ईवी को बहुत बड़ा लॉस होगा। तुम लोगों ने अगर एक फ़ैन मेड गेम खेला होगा पोकेमॉन एडवेंचर रेड तो तुम लोगों को पता ही होगा, लेकिन यार ये जो इंसिडेंट मैं तुम लोगों को बताने जा रहा हूँ ये सिर्फ फ़ैन मेड गेम का नहीं, ये एक रियल मांगा के ही चीज़ है। उसके अंदर हम लोगों को पता चलता है कि यार एक ईवी पे एक्सपेरिमेंट हुआ था जिसको एक बेल्ट पहनाई गई थी जिसके अंदर हर एक स्टोन के छोटे छोटे टुकड़े रहते हैं, और यार जिस भी टाइपिंग का वो बटन दबाता था वो स्टोन ईवी के ऊपर अप्लाई होते ही ईवी उस स्टोन के अंदर इवॉल्व हो जाता था, और यानी कि वो अपनी टाइपिंग कभी भी अपनी मर्ज़ी से चेंज कर पाता था, या फिर उसका जो भी ट्रेनर है वो उस रिमोट कंट्रोल की मदद से उसको चेंज करा पाता था। और तो और यार हम लोगों को गेम में वो ईवी मिलता है और हम वो भी कर पाते हैं। और यार ईवी की हर बार टाइपिंग चेंज होती रहती थी, और तो और यार उसको डी इवॉल्व करने के लिए एवर स्टोन का इस्तेमाल किया जाता था। लेकिन यार ये एक्सपेरिमेंट सिर्फ उस बेल्ट की वजह से होता था, और यार अगर वो बेल्ट टूट जाता है तो यार हमारा ईवी परमानेंटली तो उस फॉर्म में नहीं रहेगा, लेकिन यार वो एवर स्टोन से डी इवॉल्व भी हो सकता है। और यार लेकिन इसके अंदर उस ईवी को काफ़ी ज़्यादा नुकसान हुआ था, वो मतलब मरने ही वाला था, जिसको हम लोग पोकेमॉन सेंटर में लेके जाके बचा लेते हैं। और यार अगर ये रियलिटी में मतलब हमारे एनीमे में होता है तो यार ये तरीका तो सही नहीं है, लेकिन यार ईवी खुद मतलब अपनी मर्ज़ी से किसी भी टाइपिंग में चेंज हो सकता है और इसके अंदर कोई भी शक की बात नहीं है। और यार तुम लोगों का ये डाउट क्लियर हो गया होगा, I know. और यार आज का वीडियो बस यही था, मैंने पूरी पूरी कोशिश की तुम लोगों को एक्सप्लेन करने की। आज मैं किसी को कुछ नहीं बोल रहा और बस यही बोलूँगा जिसने भी सपोर्ट किया अभी तक उन सभी का thank you दिल से। और बस आज के लिए बस इतना ही, शायद ही आवाज़ सुनाई दे तुमको इसके बाद ये।